अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही इस बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
Namaskaar dosto, simple tech support channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके किस कारणों की वजह से आपकी जो फ़ोन की performance है वो कहीं ना कहीं डिक्रीज़ हो जाती है। आप ऐसा करना तो नहीं चाहते लेकिन गलती से वो हो जाती है। जैसे मान के चलिए आपने किसी की हेल्प करने गए और गलती से उसकी हेल्प तो नहीं हुई, उसका कुछ बुराई हो गया। यही काम होता है हमारे फ़ोन के साथ। हम चाहते हैं हमारा फ़ोन अच्छा चले लेकिन कहीं ना कहीं वो फ़ोन हमारा ख़राब या उसकी जो performance है वो कहीं ना कहीं ख़राब हो जाती है। तो क्या वो बुरी आदत है उसके लिए मैं आपको आज बताऊंगा। मैंने मेनली top 5 मैंने यहाँ पर चुनकर रखे हैं कि आपको top 5 जो भी है सिलेक्टेड हैं वही मेथड मैं आपको बताता हूँ जिसकी वजह से आपका जो फ़ोन की क्वालिटी है, performance है वो इंक्रीज हो पाए। आपको कौन से काम नहीं करना चाहिए, उसमें सबसे पहला काम आता है आपका बैकग्राउंड्स के जितने भी apps हैं उनको किल करना। ये एक बहुत ही कॉमन बात है और हर कोई इसको करता ही करता है। जब भी वो अपने फ़ोन को ओपन करेगा या बहुत देर से अगर काम कर रहा होगा तो जब अपने फ़ोन को ऑफ करेगा तो उसको एक बार अपने बैकग्राउंड apps को किल जरूर करेगा। जैसे कि मैं यहाँ पर गया और यहाँ पर किल कर दिए मैंने सारे ऐप। होगा उससे ये कि आपकी लगेगा आपको कि आपकी रैम आपकी बढ़ गई है और रैम का जो घिरी हुई थी वो उसका साइज़ फ्री हो गया है, या फिर आपको लगेगा कि आपको जो फ़ोन हैंग हो रहा था वो कहीं ना कहीं बच जाएगा। लेकिन दोस्तों मान के चलिए आप फेसबुक आप चला रहे हैं और फेसबुक चलाने के जस्ट बाद आपने उसको बंद कर दिया और उसको फिर किल कर दिया बैकग्राउंड ऐप में जाके, तो वहाँ पर होगा ये जब भी आप फेसबुक को फिर से ओपन करोगे तो आपका जो प्रोसेसर है वो कहीं ना कहीं जीरो से स्टार्ट करेगा फेसबुक को, और उसके लिए उसको फाइल भी चाहिए, उसको को वर्क बहुत करना पड़ेगा और जब प्रोसेसर को वर्क करना पड़ेगा तो कहीं ना कहीं वो बैटरी की पावर लेगा और आपकी बैटरी ड्रेन होना का बहुत ही ज़रूरी है कि उसको बैटरी की पावर चाहिए, तो वो कहीं ना कहीं आपकी जो बैटरी है वो कहीं ना कहीं ड्रेन हो जाएगी, आपकी जो बैटरी की जो पावर है वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगी। तो आप इस तरह का कोई भी काम ना कीजिए कि जिससे कि आपकी बैटरी की performance पे भी असर पड़े। तो पहला आपको बता दिया मैंने बैकग्राउंड apps को किल करना। दूसरा है जो सबसे इंपॉर्टेंट है और बहुत से लोग करते भी हैं, मैं नहीं करता जनरली, करते ये हैं कि मान के चलिए कि जैसे कि आपने कोई प्ले स्टोर पर गए और प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपने देखा कि यहाँ पर आपने कोई ऐसा ऐप चाहिए आपको जो आपको नहीं मिला, ठीक है, आपने वो ऐप ढूंढा और वो ऐप आपको यहाँ पर नहीं मिला, तो आप क्या करोगे, गूगल प्ले स्टोर पर तो जाने के बाद आपको वो ऐप नहीं मिला तो आप गूगल पर जाओगे, गूगल पर जाने के बाद आप सर्च करोगे तो अननोन सोर्स से आप वो ऐप डाउनलोड कर लोगे, कर लोगे, काम भी कर जाएगा। कभी-कभी होता यह है कि आपके फ़ोन को हैंग कर देता है, कभी-कभी होता यह है कि आपकी जो प्राइवेसी है, जो भी परमिशन है वो आपके ले लेता है, कॉन्टैक्ट्स की परमिशन ले लेता है, प्राइवेसी आपकी ब्रेक होती है, सिक्योरिटी आपकी ब्रेक होती है। तो आप अननोन सोर्स से किसी भी प्रकार का कोई भी ऐप आप डाउनलोड ना कीजिए। गूगल प्ले स्टोर बहुत बड़ा है, आप उसको वहीं से डाउनलोड कीजिए तो आपके लिए, आपकी फ़ोन के लिए बहुत ही अच्छा हो सकता है। तीसरी चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपने जैसे कोई अभी हाल ही में नया फ़ोन परचेस करा तो लोगों के माइंड में यही रहता है कि यार मेरा फ़ोन ख़राब ना हो तो हम एंटीवायरस डलवा लेते हैं इसमें।
प्ले स्टोर में बहुत से एंटीवायरस को हमने सर्च करा, सर्च करने पर हमने देखा कि यार एंटीवायरस तो मिल रहे हैं काफ़ी, लेकिन कहीं ना कहीं वो एंटीवायरस को आपको डाउनलोड करने की भी ज़रूरत नहीं है। मान के चलिए आपने आपने कोई ऐप है वो गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करते हो, आप गाने इलीगल वो लीगल वेबसाइट से आप डाउनलोड करते हो, गूगल प्ले स्टोर से आप ऐप डाउनलोड करते हो, आपको एंटीवायरस की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो एंटीवायरस से होगा यही कि आपकी जो फ़ोन है वो कहीं ना कहीं उसके जो स्पेस है वो बढ़ेगा, बैकग्राउंड में वो रन करता रहेगा तो आपकी जो रैम बढ़ेगी, तो रैम अगर बढ़ती है तो कहीं ना कहीं आपके जो फ़ोन है वो हैंग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आपको एंटीवायरस डाउनलोड करने की खासकर android में कोई भी ज़रूरत नहीं है, कंप्यूटर पीसी में हो सकती है, लेकिन android में ऐसी कोई एंटीवायरस डाउनलोड करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद अगर मैं बात करूं बैटरी, बैटरी performance सभी लोगों का टारगेट रहता है कि सुबह अपनी बैटरी को चार्ज करें और रात भर वो चलती रहे और बैटरी की जो पावर है वो हमारी बरकरार रहे, नब्बे परसेंट, अस्सी परसेंट, फिफ्टी से नीचे ना जाए। तो उसके लिए क्या करते हैं, बैटरी सेवर आपने डाउनलोड कर लिया, बड़े बड़े apps आपने डाउनलोड कर लिए, क्लीन मास्टर आपने डाउनलोड कर लिया होगा, ये इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? जो मैं काम अभी आपसे मना कर रहा हूँ वही काम बैटरी सेवर करता है। मान के चलिए आपने बैटरी सेवर डाउनलोड कर लिया तो करेगा क्या, बैकग्राउंड apps को किल कर देगा, ब्राइटनेस कम कर देगा, आपकी वाईफाई को बंद कर देगा जब आपका यूज़ नहीं हो रहा होगा, ब्लूटूथ को बंद कर देगा। एक तो आपका बैकग्राउंड में तो हमेशा वो रन ही करेगा, दूसरा जब बैकग्राउंड में रन करेगा तो बैटरी चाहिए, उसे भी खुद बैटरी चाहिए, उसे चलाने के लिए भी बैटरी चाहिए। मतलब बैटरी सेवर है लेकिन उसे चलाने के लिए भी बैटरी का यूज़ करेगा तो कहीं ना कहीं वो बैटरी उसमें भी आपकी कंज्यूम होगी। अगर बैकग्राउंड में वो रन करता रहेगा आपकी रैम फ्री नहीं हो पाएगी तो आपका फ़ोन हैंग होगा। तो आप ऐसे कोई भी बैटरी सेवर आपको डाउनलोड करने की भी ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मली अगर आपको करना है तो आप मैनुअली करिए, आप कोई भी क्लीन मास्टर को भी यूज़ ना करिए। आपने क्लीन मास्टर यूज़ कर लिया, क्लीन कर दिया, होगा ये क्या उससे आपका जो भी कैची मेमोरी बार बार डिलीट होगी, प्रोसेसर है उसको, प्रोसेसर को आपको काम करना पड़ेगा, आपकी जीरो से फाइल लेके आनी पड़ेगी, तो उससे भी आपकी बैटरी डाउन होगी। तो ऐसे apps को आपको डाउनलोड करने की, अगर आपको वास्तव में कोई कैची मेमोरी को डिलीट करना है तो आप सीधे सीधे जाइए अपने सेटिंग्स में और स्टोरेज में जाके आप अपने कैची मेमोरी को डिलीट कर दीजिए। तो ये एक ऑप्शन है, आप मैनुअली कर सकते हैं, लेकिन आपको ऐसे कोई apps डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है जिससे आपकी फ़ोन की जो performance है क्वालिटी भी ख़राब होती है। उसके बाद में आप लास्ट है वो मैं आपको बता दूं, apps परमिशन। प्ले स्टोर पर आप गए और प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपने देखा कि कोई भी, जैसे मान के टॉर्च का मैंने कोई एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल करना है, वहाँ पर आपने देखा तो यहाँ पर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पर परमिशन आपको मिलेगी, और परमिशन मिलने के बाद आप जहाँ पर देखोगे तो इस फ्लैश लाइट को किस चीज़ की परमिशन होनी चाहिए, कैमरे की, लोकेशन की, टेलीफोन की, स्टोरेज की। तो यहाँ पर इतनी सारी परमिशन की क्या ज़रूरत पड़ी, लोकेशन की क्या ज़रूरत पड़ती है इस एप्लीकेशन में? तो कहीं ना कहीं हम इस चीज़ को गौर नहीं करते। हम क्या करते हैं, एप्लीकेशन को डाउनलोड करा और सीधा इंस्टॉल कर दिया, परमिशन मांग रहा है ओके कर दी। तो वो अगर मान के कोई ऐसा ऐप है जिसमें आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट की परमिशन मांग रहा हो, आपने दे दी, तो वो कॉन्टैक्ट लिस्ट उसको वो सर्च कर सकता है, उसको यूज़ कर सकता है, किसी भी अनवांटेड या किसी भी दूसरी वेबसाइट को दे देता है। आपने देखा होगा आपके पास फ़ोन आते हैं, आप पता, आपको लगता है कि हमारा नंबर कैसे चला गया, तो वो ऐसे ही जाता है कहीं ना कहीं। ये वेबसाइट, ये apps कहीं ना कहीं उनको दूसरी साइट्स पे भी भेज देते हैं। तो आप अभी किसी भी फ़ोन में परमिशन दें तो उसके लिए प्लीज़ आप ये चेक करें कि आपने कौन-कौन सी परमिशन उसको दी है। अगर वो कोई ऐसी परमिशन मांग रहा हो जो आपके सिक्योरिटी को, आपकी प्राइवेसी को ब्रेक करती हो, तो आप प्लीज़ ऐसी कोई भी परमिशन ना दें। ये तो हुए top 5 मेथड। इसके अलावा रूटिंग का मेथड है एक। कोई भी नया फ़ोन है आपने परचेस करा, आपके फ़ोन में मान के चलिए लॉलीपॉप है, तो आपने देखा कि मार्शमेलो बड़ा अच्छा काम करता है, तो आपने क्या करा, फ़ोन को रूट कर दिया और आपने कोशिश करी कि मैं अपने लॉलीपॉप को मार्शमेलो में कन्वर्ट कर दूंगा। उससे होगा ये कि आपकी एक तो आप जब भी फ़ोन को रूट करोगे तो आपको पहले तो उसकी पूरी नॉलेज होनी चाहिए। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आपको फ़ोन damage भी हो सकता है। दूसरी बात, अगर आपने फ़ोन तो रूट कर लिया तो उसकी जो वारंटी है वो तो ब्रेक हो ही गई। साथ में आपने जब वो आप कन्वर्ट करोगे लॉलीपॉप से मार्शमेलो में, तो कहीं ना कहीं अगर गलती से भी कुछ ऐसा फाइल उसमें इंस्टॉल हो गई तो आपका फ़ोन पूरा का पूरा damage होने के पूरे पूरे चांसेस रहते हैं। तो आप रूटिंग का प्रोसेस बिल्कुल भी ना कीजिए। यस, रीस्टार्ट आप कर सकते हैं। रीस्टार्ट आप अपने फ़ोन को 15 से 10 दिन, 15 दिन में एक बार रीस्टार्ट कर दीजिए, जिससे कि वो रिफ्रेश होता रहे, अपने जो performance है उसको इंक्रीज़ करता रहे। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये जितने भी apps हैं और जितने भी ये काम हैं ये हमारी बैटरी पर पूरे पूरे डिपेंडेंट हैं, क्योंकि किसी भी काम को करने के लिए प्रोसेसर को काम करना पड़ेगा और प्रोसेसर को काम करने के लिए बैटरी की ज़रूरत पड़ेगी। जिस तरह हम अगर काम करते हैं तो हमें अपनी एनर्जी की ज़रूरत होती है, हम उस एनर्जी को लेते हैं, वही हमारा प्रोसेसर करता है और वो बहुत सारी सारी जो पावर है वो बैटरी से ही मिलती है। तो इस तरह का कोई भी काम ना करिए। अगर आपको ये video दोस्तों पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, अगर नहीं पसंद आई उसको डिसलाइक कीजिए और साथ ही हमारे जो video है उसको फॉरवर्ड कीजिए, जिससे लोगों को पता चल सके कि कौन से ऐसे काम है जो आप नहीं करें तो आपका फ़ोन की जो performance है वो इंक्रीज हो सकती है। प्लीज़ हमारे अगर आप नए हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और हमारी video को लाइक कीजिए। Thank you so much and bye bye, take care.